Hello guys, मैं हो Amit Siwan and in this video मैं पाइचियोज की कुछ problems आपके साथ share करना चाहता हूं जो मैंने खुद face की है and I want to aware you मैं चाहता हूं आप इन चीजों को जाने अगर आप पाइचियोज को purchase करना चाहते हैं या फिर आपने परचेज क्या हुआ है तो आप उसे face कर रहे होंगे या फिर आपको उसे एक पाइचियोज करना चाहिए first मैंने इक पाइचिया था कि मुझे clock app चीये मतलब मुझे alarm चीये बट भाइचियोज जो टीम है उन्होंने मना कर दिया कि आप कोई भी clock app tablet program में योज नहीं करेंगे means you cannot install any other app चाहे वो clock app है and any other app so clock app के लिए उन्होंने बिलकुल मना किया second thing मैंने कुछ video lecture के लिए request डाला even मुझे जहां तक याद है मैंने 12 सितंबर के दोरान उस request को apply किया था and आज nearly 19th November 2020-21 so आज जो date है वो लगभग 19 November है आज और अभी तक कोई भी video upload नहीं किया गया है जिसके recording मैंने request डाला था so उनका एक अच्छा response मुझे देखने को नहीं मिला so this is very bigger problem अगर आपने कोई video को request किया है और अगर आपको मिली है तो please tell me how so next thing मैंने एक चीज के लिए पूछा था उन्हें मैं ये उनके लिए बोलोंगा नहीं उन्होंने नहीं किया because उन्होंने उस टाइम भी मना किया था playback speed option जो हमें speed provide की जाती है वो 1.5 तक ही provide की जाती है मैंने इसे extend करने के लिए बोला था कि आप इसे 2x या 2.5x कर दीजिए थाकि हम revision जल्दी से ले सकें बट उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया and उन्होंने directly बोला हम ये नहीं करेंगे means ये tech team का काम है सो उन्होंने मना कर दिया था इसके लिए जबकि अगर आप एक strong education में एड tech company है आप इंडिया की top companies में से एक है और आप technology के ये मना करें कि ये हम कर नहीं सकते हैं आप एक option ही provide करें student इससे कोई भी परेशान नहीं होंगे कि अगर उन्हें 2.5 का option दिख रहा है तो इससे परेशान ही नहीं होंगे एक option है क्या तो वो उसे use कर सकते हैं क्या वो उसे छोड़ सकते हैं so I don't think so कि आप ये नहीं कर सकते हैं next thing जो अगर update आया है कोई भी वीडियो का तो हमें खुद ही call करके पता लगाना होता है and हमें खुद ही order place करना होता है कि हमारी वीडियोज है वो old है वो पुरानी है और हमें नई वीडियोज को update लेना चाहिए तो इस काम में भीडियोज के कुछ points हैं जहां पर lag करा है today भीडियोज और ये एक अगर student है तो आप खुद भी इसको feel कर रहे होंगे कि जब आपकी वीडियोज नहीं update हो जाती है तो आपको कोई information नहीं मिलती है तो ये कुछ points है लास्टी मैं एक बात कहना चाहता हूं जो भी भीडियोज खुछ से provide करता है that is best but if we are asking anything तो समय देते हैं कि हम सोचेंगे हम विचार करेंगे हम action लेंगे but ऐसा कुछ भी action वो नहीं लेते हैं this is all about by choose and nearly मैंने अपने points रखे हैं अगर आपके भी कुछ problems उन्हें मुका में ले कुछ सिखने का thank you for watching this video and giving your precious time meet you in the next one